जितने भी विद्यार्थी बिहार बोर्ड से मैट्रिक या इंटर की बोर्ड एग्जाम 2024 में सम्मिलित होने जा रहे हैं, तो आप सभी छात्र छात्राओं के लिए अभी से लेकर फरवरी तक कौन सी प्रक्रिया कब होगा। जैसे कि मैट्रिक का एग्जाम चार बार होगा तो प्रथम सावधिक, द्वितीय सावधिक, सेंटअप, फाइनल बोर्ड एग्जाम कब होगा। उसी तरह इंटर के छात्रों का एग्जाम दो बार होगा, एक सेंटअप एग्जाम, एक फाइनल बोर्ड एग्जाम, तो वो सभी एग्जाम कब होगा। उसके साथ साथ बात करेंगे कि आपका Dummy registration card कब आएगा, रजिस्ट्रेशन के लिए डेट आएगा कि नहीं, आपका फॉर्म कब से भराएगा, ओरिजिनल registration card कब मिलेगा, आपका एडमिट कार्ड कब आएगा, अर्थात कि एग्जाम तक कौन सी प्रक्रिया कब होगा, इसकी चर्चा करेंगे। इससे क्या बेनिफिट होगा कि आपको पता चलेगा कि आपका एक कार्य इस मंथ में होगा तो उसी रूप से आप अपने आप को प्रिपेयर कर पाएंगे कि ये एग्जाम हमको इस मंथ में देना है। और उसके साथ साथ सेंटम एग्जाम को लेकर लेटेस्ट एक अपडेट जारी किया गया है बिहार बोर्ड से, मैट्रिक इंटर बोर्ड एग्जाम 2024 के लिए जो सेंटअप एग्जाम होगा उसकी भी चर्चा करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं, ध्यान से एक एक बात को समझेंगे कि कौन सा कार्य कब करना है, चाहे आप मैट्रिक की एग्जाम देने जा रहे हैं 2024 में या आप इंटर की बोर्ड एग्जाम में सम्मिलित होने जा रहे हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं इंटरमीडिएट छात्रों के लिए। तो इंटर में जो भी छात्र छात्राएं हैं जिनको इंटर का एग्जाम देना है 2024 में, तो आपको बस इसके पहले, ऐसे तो इलेवेंथ का एग्जाम हो रहा है इसकी बात हम लोग नहीं करें, सिर्फ ट्वेल्व की बात कर रहे हैं। तो ट्वेल्व में सीधे आपको सेंटअप एग्जाम देना है, उसके बाद फाइनल बोर्ड एग्जाम। और कुछ महत्वपूर्ण बात कि आपका रजिस्ट्रेशन हुआ है तो Dummy registration card कब आएगा, registration card कब आएगा। तो देखिए जितने भी छात्र छात्राएं इंटर की बोर्ड एग्जाम 2024 में सम्मिलित होने जा रहे हैं तो आपका Dummy registration card, अब Dummy registration card आपके मन में प्रश्न आ सकता है कि Dummy registration card क्या होता है। तो जो रजिस्ट्रेशन होता है उसी के आधार पर बिहार विद्यालय परीक्षा समिति एक Dummy registration card जारी करता है कि उसमें अगर कोई भी त्रुटि है तो उसमें आपको सुधार का मौका दिया जाता है। अगर सुधार करा लेंगे, आगे जो आपका फाइनल अर्थात कि मूल registration card आएगा उसमें कोई भी त्रुटि नहीं बचेगा। तो Dummy registration card सुधार के लिए आपको जारी किया जाएगा सत्ताईस सात के दिन और दस आठ तक उसमें आप सुधार करा पाएंगे। तो अभी इंटरमीडिएट के छात्रों को यही समझना है कि आपका Dummy registration card कब आएगा। तो आपका Dummy registration card आने जरा यहां पे देख लीजिए कि सत्ताईस सात को अर्थात कि सातवें महीना में जारी किया जाएगा। उसके बाद जो आपका डमी एडमिट कार्ड आएगा उसमें सुधार करके आपका मूल सूचीकरण कार्ड अर्थात कि जो ओरिजिनल registration card आएगा, जब Dummy registration card में सुधार हो जाएगा तो ओरिजिनल registration card जारी किया जाएगा आठवें महीने में तेईस आठ तक, जिसे आप सात नौ तक प्राप्त कर पाएंगे। और वहीं पे बात करें कि इंटरमीडिएट बोर्ड एग्जाम 2024 के लिए रजिस्ट्रेशन तो हो चुका है, लेकिन फॉर्म कब भराएगा? फॉर्म भराएगा पच्चीस आठ अर्थात कि अगस्त में पच्चीस तारीख से आठ नौ तक डेट रहेगा। ये तो 2025 के लिए बात किया जा रहा है कि 2025 वाले छात्र छात्राओं के लिए तब तक रजिस्ट्रेशन शुरू होगा। वहीं पे आगे बताया जा रहा है कि आपका डमी एडमिट कार्ड, जैसे Dummy registration card आता है वैसे ही इंटर बोर्ड एग्जाम 2024 के लिए डमी एडमिट कार्ड जारी किया जाएगा तीन दस के दिन, अर्थात कि दस अक्टूबर में तीन तारीख के दिन जारी किया जाएगा और सत्रह तक उसमें भी आप सुधार करा पाएंगे। आपका जो जांच परीक्षा है, जो सेंटअप परीक्षा, यहां पे देखिए डेट मिल गया, सेंटअप परीक्षा ग्यारह दस से होगा। और आपका फाइनल बोर्ड एग्जाम के लिए रूटीन आपके दिसंबर मंथ में 2023 में जारी किया जाएगा। तो यहाँ पे क्लियर समझ के रखना है कि जितने भी छात्र छात्राएं इंटर की बोर्ड एग्जाम 2024 में सम्मिलित होने जा रहे हैं तो आपका Dummy registration card 27/7 के दिन जारी होगा। फिर आपका मूल registration card 23/8 के दिन आएगा। आपका एग्जाम फॉर्म आठवें महीने में 25 तारीख से भराएगा और आपका Dummy एडमिट कार्ड जो होगा वो 3/10 को जारी किया जाएगा। सेंटअप एग्जाम 11/10 से शुरू हो जाएगा। वहीं पे मैट्रिक के छात्रों की बात करें कि जो छात्र छात्राएं मैट्रिक की बोर्ड एग्जाम में सम्मिलित होने जा रहे हैं तो आपका जो Dummy registration card है तो Dummy registration card आपका 27/7 के दिन आपका भी जारी किया जाएगा और उसके साथ साथ उसमें सुधार कराने के पश्चात आपका ओरिजिनल registration card 23/8 को जारी होगा। ये मैट्रिक की हम लोग चर्चा कर रहे हैं, देखिए माध्यमिक परीक्षा की बात हो रहा है। और आपका जो है परीक्षा फॉर्म मैट्रिक का 25/8 से बढ़ाएगा, सेम डेट चल रहा है। और ये तो 2025 की बात हो रहा है, 2024 में मैट्रिक के छात्रों का Dummy एडमिट कार्ड 3/10 के दिन जारी किया जाएगा। मैट्रिक बोर्ड एग्जाम 2024 के लिए सेंटअप परीक्षा 16/11 से शुरू होगा और आपका भी जो रूटीन वगैरह है वो बारहवें महीने में जारी किया जाएगा। तो ये सभी डेट है। आप registration card, registration card के फॉर्म कब भराएगा और आपका सेंटअप एग्जाम कब होगा, Dummy एडमिट कार्ड कब आएगा, ये क्लियर आपने समझा। अब चलिए आगे कुछ महत्वपूर्ण बात, तो इंटर के छात्रों के लिए तो ठीक है कि इंटर के छात्रों के लिए आपका सीधे सेंटअप एग्जाम होगा, उसके बाद फाइनल बोर्ड एग्जाम। लेकिन मैट्रिक बोर्ड एग्जाम से पहले मैट्रिक के छात्रों को कुछ और परीक्षाएं देनी पड़ेगी। जैसे मैट्रिक के परीक्षा प्रथम परीक्षा होगा फर्स्ट टर्मिनल एग्जाम जो आपके स्कूल के स्तर पे होगा, प्रथम सावधिक परीक्षा। और प्रथम सावधिक परीक्षा जो 2024 के लिए हुआ है, पिछले साल की बात करें तो पिछले साल जुलाई मंथ में हुआ था, इस साल भी जुलाई मंथ में ही आपका होगा, लेकिन अभी रूटीन नहीं आया है। तो मैट्रिक के छात्रों को क्लियर समझना है, आपका प्रथम सावधिक परीक्षा जुलाई मंथ में पड़ेगा, तो इसी हिसाब से आपको तैयारी करना है। फिर मैट्रिक के छात्रों के लिए द्वितीय सावधिक परीक्षा सितंबर मंथ में होगा। पिछले साल 20 सितंबर से हुआ था, लेकिन इस साल भी सितंबर मंथ में आपका द्वितीय सावधिक परीक्षा होगा। मैं क्यों बता रहा हूं, ताकि आपको पता चले। काफी विद्यार्थियों को कमेंट आ रहा था कि सर इंटर बोर्ड एग्जाम 2024 का कोई अपडेट नहीं आ रहा है, आदमी सुस्त पड़ जाता है कि लग रहा है अभी हमारे प्रक्रिया में समय है। तो इससे आपके दिमाग में एक घंटी बचेगा कि हमारा एक कार्य इस मंथ में होगा तो हमको अपना तैयारी भी इसी रूप से करना है। कि बिहार बोर्ड देखिए, इसको लेकर आगे मैं ऑफिशियल अपडेट दिखा रहा हूं, सेंटअप एग्जाम को लेकर अपडेट भी आया है। फिर आपके सेंटअप एग्जाम देखिए, फर्स्ट टर्मिनल सेकंड टर्मिनल सिर्फ मैट्रिक के छात्रों के लिए होगा, इंटर में कोई भी फर्स्ट टर्मिनल सेकंड टर्मिनल होता नहीं है। सेंटअप एग्जाम मैट्रिक और इंटर दोनों छात्र छात्राओं के लिए हुआ। पिछले साल देखिए 11 अक्टूबर से इंटर का सेंटअप एग्जाम हुआ था और मैट्रिक का 15 नवंबर से, लेकिन इस साल आपके 16/11 से, यहाँ पे देख लीजिए 16/11 से मैट्रिक का सेंटअप एग्जाम शुरू होगा और 25/11 तक चलेगा, और इंटर का सेंटअप एग्जाम 11/10 से शुरू होगा पिछले साल के जैसा और 21/10 तक चलेगा। तो ये इस साल के सेंटअप एग्जाम का डेट है। और देखिए मैट्रिक का जो प्रथम सावधिक परीक्षा था, द्वितीय सावधिक परीक्षा, उसका तो स्कूल के स्तर पे एग्जाम होता है, किसी स्कूल का प्रश्न पत्र कुछ, किसी स्कूल का प्रश्न पत्र कुछ रहता है। लेकिन वहीं पे जो सेंटअप एग्जाम होता है ये Bseb लेता है और बिहार बोर्ड इसकी तैयारी शुरू कर दिया आपके सेंटअप एग्जाम का प्रश्न पत्र वगैरह सेट करना है। ये एग्जाम आपके बिहार बोर्ड के प्रश्न पत्र पे होता है, तो सेंटअप एग्जाम की तैयारी आपको अच्छा से करना है अगर आप इंटरमीडिएट या मैट्रिक के छात्र हैं। डेट आपको मिल गया कि इंटर का ग्यारह दस से होगा और मैट्रिक का सोलह ग्यारह से।
सेंटअप एग्जाम को लेकर बिहार विद्यालय परीक्षा समिति की तरफ से एक अपडेट भी आया है, मैं वो अपडेट आपको दिखा दे रहा हूं। यहाँ पे मैंने टेक्स्ट फॉर्मेट में लिख दिया ताकि आप क्लियर पढ़ के समझ पाए। देखिए यहाँ पे सेंटअप एग्जाम के लिए क्या अपडेट जारी किया गया है। मैट्रिक इंटर की सेंटअप परीक्षा बोर्ड ही लेगा। तो हर साल बिहार बोर्ड कंडक्ट करता है, तो इस साल बिहार बोर्ड ही आपका एग्जाम कंडक्ट करेगा। वर्ष 2024 में मैट्रिक इंटर परीक्षा में शामिल होने वाले विद्यार्थियों का बोर्ड ही सेंटअप एग्जाम लेगा। बोर्ड ने इसे लेकर निर्देश जारी कर दिया है। डीओ को दिए गए निर्देश में बोर्ड ने कहा है कि स्कूल अपनी सुविधा अनुसार शेड्यूल नहीं बनाएंगे, बोर्ड ही तिथि और विषयवार शेड्यूल जारी करेगा। अब तक सेंटअप के लिए बोर्ड तिथि जारी करता था और स्कूल अपनी सुविधा अनुसार शेड्यूल बनाकर परीक्षा लेते थे। सेंटअप के लिए प्रश्न पत्र बोर्ड से आता है, मगर स्कूल के अपने अनुसार परीक्षा लेने के कारण न तो प्रश्न पत्र और न ही परीक्षा की कोई गोपनीयता रहती थी। हर दिन प्रश्न पत्र आउट होता था। यहाँ पे यही बात आपको यहाँ पे मैं टेक्स्ट फॉर्मेट में लिख दिया हूं। यहाँ पे क्या बताया जा रहा है बिहार बोर्ड से, देखिए यहाँ पे सेंटअप एग्जाम 2024 के लिए मैट्रिक इंटर के लिए बात किया जा रहा है। अपडेट में यही बताया जा रहा है कि हर साल क्या होता था कि सिर्फ सेंटअप एग्जाम का बिहार विद्यालय परीक्षा में जैसे पीछे हम लोग देखें कि आपका डेट आ गया है, इसी तरह डेट जारी कर देता था और आपका रूटीन नहीं आता था। रूटीन का मतलब कि किस दिन किस विषय का एग्जाम होगा, तो सब स्कूल कॉलेज अपने मर्जी से एग्जाम लेते थे, तो हर दिन प्रश्न पत्र आउट हो जाता था, क्योंकि किसी स्कूल में किसी दिन किसी विषय का एग्जाम हो रहा है, किसी दिन में किसी स्कूल में एक ही दिन में दो तीन विषय का एग्जाम हो रहा है। लेकिन इस साल बिहार बोर्ड मना कर दिया कि डेट आया है अभी, लेकिन आपको स्कूल को रूटीन नहीं देना है। रूटीन भी बिहार बोर्ड, शेड्यूल भी बिहार बोर्ड देगा कि किस दिन किस विषय का एग्जाम लेना है। यहाँ पे देख लीजिए स्पष्ट रूप से लिखा गया है ताकि प्रश्न पत्र आउट वगैरह नहीं हो। अर्थात कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति आपकी मैट्रिक बोर्ड एग्जाम के लिए सेंटअप परीक्षा की तैयारी कर रहा है और इसको लेकर अपडेट भी जारी किया गया है। तो उम्मीद कर रहा हूं आज की इस वीडियो के माध्यम से आप समझे हैं कि आपके कौन सी कार्य कब होगा मैट्रिक इंटर बोर्ड एग्जाम में अगर आप सम्मिलित हो रहे हैं तो इसी हिसाब से आपको प्रिपेयर करना है। मैट्रिक के परीक्षार्थियों को फर्स्ट टर्मिनल, सेकंड टर्मिनल और फिर आपका सेंटअप एग्जाम, फिर फाइनल बोर्ड एग्जाम देना होगा। और वहीं पे इंटर के छात्र छात्राओं को सिर्फ centup exam, final board exam. और मैं पीछे आपको डेट भी बता दिया कब आपका डमी registration card आएगा, कब आपका फॉर्म भराएगा, आपका डमी एडमिट कार्ड आएगा और कब आपका सेंटअप एग्जाम होगा। पूरा डेट हम लोग समझ लिए हैं। अब चलिए बात करते हैं कि मैट्रिक इंटर का बोर्ड एग्जाम कब होगा। तो टेंथ का बोर्ड एग्जाम अर्थात कि मैट्रिक की भी बोर्ड एग्जाम हर साल की बात है, इस साल भी फरवरी मंथ में ही बिहार बोर्ड आयोजन करेगा और ट्वेल्व का भी बोर्ड एग्जाम का आयोजन इस साल फरवरी मंथ में ही होगा, जिस तरह हर साल आता है। दिसंबर तक इसका रूटीन अर्थात कि परीक्षा का कार्यक्रम जारी किया जाएगा। अगर इसी तरह आपको हर एक अपडेट चाहिए, जो भी पेपर का कटिंग मैं दिखा रहा था उसको अगर आपको अपने मोबाइल फोन पे पढ़ना है कि हाँ क्या अपडेट आता है बिहार बोर्ड से डेली, तो इसके लिए आप Telegram Channel से हमारे ज्वाइन हो सकते हैं। टेलीग्राम ऐप इस तरह आता है, इस पे A r career point search कीजिएगा, आ जाएगा, ज्वाइन हो जाइएगा। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, वहां से भी आप ज्वाइन हो सकते हैं। और अगर आप मैट्रिक बोर्ड एग्जाम देने जा रहे हैं 2024 में, तो आपके लिए डेली लाइव क्लास का शुरुआत हो चुका है। आप आराम से इस लाइव क्लास से जुड़कर फ्री में अपनी तैयारी कर सकते हैं। इसी चैनल पे A R career point YouTube channel पे डेली सात बजे शाम में लाइव क्लास चल रहा है और Bseb e classes YouTube channel पर डेली इलेवन ए एम पे क्लास चल रहा है। तो अगर आप मैट्रिक के परीक्षार्थी हैं 2024 में अच्छा स्कोर करना चाहते हैं, दोनों लाइव क्लास से ज्वाइन होकर आप अपना तैयारी कर सकते हैं। तो उम्मीद कर रहा हूं आज की इस वीडियो के माध्यम से आपको पूरा डेट अपडेट मिल चुका है कि आज से लेकर 2024।
में जो मैट्रिक बोर्ड एग्जाम होगा फरवरी मंथ में, उसके बीच में कौन सा कार्य कब होगा, इसी रूप में अपना तैयारी कीजिए। ऐसे जैसे ही कोई अगला अपडेट आएगा, आप जानते हैं हर पल पल की अपडेट इस चैनल पे आपके लिए उपलब्ध कराया जाता है। तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।